Welcome to Tips Law Academy, the largest institute of law admission test and law gap preparation in Pakistan.
Assalamu alaikum to all of you. Hope so you all are enjoying good health and are safe and sound at your homes. Uh, welcome to Tips Law Academy, and today we are going to make discussion on our 45th ImportantessayIslam and Science. आज हम देखेंगे कि इस्लाम जो है वो साइंस के साथ किस तरह इंटरकनेक्टेड है और इसके बारे में जो हमारे पास नीचे एक्सप्लेनेशन है हम उसको पढ़ेंगे। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल अगर मैं आपको बहुत सी एग्जांपल दूँ तो जब कुरान पाक नाजिल हुआ तो तीसवें पारे में सूरह नबा की एक आयत है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल जिबाला औतादा, कि हमने पहाड़ों को कीलों की तरह ज़मीन में रखा। तो अल्लाह ताला ये कुरान पाक में आज से हज़ारों साल पहले फ़रमा रहे हैं और रिसेंटली जो है आज से सात आठ साल पहले जब साइंस ने ये चीज़ फाइंड की कि पहाड़ जो हैं, जब इन्होंने रिसर्च की तो इनको पता चला कि पहाड़ जितने ज़मीन के ऊपर हैं उनकी फाउंडेशंस, उनकी बेसिस उतनी ही ज़मीन के अंदर हैं। तो बेसिकली हम यहाँ से बहुत अच्छी तरीके से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस्लाम जो है बेसिकली साइंस इवॉल्व ही इस्लाम से होती है। तो जो चीज़ अल्लाह ताला कुरान पाक में आज से हज़ारों साल पहले फ़रमा रहे हैं वो चीज़ जो दुनिया के लोग हैं, जो दुनिया के साइंटिस्ट हैं, वो आज उन चीज़ों को डिस्कवर कर रहे हैं। अब देखें बेसिकली जो है अगर हम इस्लाम एंड साइंस में देखें तो साइंस में हम ऑलरेडी डिस्कस किया कि हमारे पास जो है बहुत सी ऐसी जो चीज़ें हैं जो कि साइंस से, इस्लाम से इवॉल्व हुई। तो अगर हम बायोलॉजिकल में देखें, मेडिकल फील्ड में देखें तो हमारे पास जाबिर बिन हयान जैसे नाम आते हैं कि जिन्होंने तिब का इल्म हासिल किया, जिनकी बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशंस थीं और बहुत से उनके अलावा इस तरह के मुस्लिम साइंटिस्ट हैं जिनकी किताबें आज तक यूरोप में यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ाई जाती हैं in the field of medical, in the field of physics और in the field of chemistry. तो इस तरह से जो है इस्लाम एंड साइंस को हम रिलेट कर सकते हैं। आप लोग जाबिर बिन हयान और बाकी जो अदर साइंटिस्ट हैं उनकी कंट्रीब्यूशंस को जाके पढ़ें कि उन्होंने इस्लाम के लिए, साइंस के लिए जो है वो क्या जो चीज़ें हैं वो उनको डिस्कवर किया या उन्होंने कौन सी बुक्स लिखी। तो इस तरह है कि अब देखें कि साइंस जहाँ से हमने ऑलरेडी बात की कि इवॉल्व ही इस्लाम से हुई, तो आज जहाँ पे भी इंसान ने जितनी भी तरक्की की है, जितने भी हमारे एंसेस्टर या फोर फादर्स जो हैं साइंटिस्ट हैं, तो अगर हम उनकी हिस्ट्री में जाएँ तो हमसे सबसे पहले जो है हमें मुस्लिम साइंटिस्ट के जो नाम हैं वो देखने को मिलेंगे। तो बहुत से ऐसे मुस्लिम साइंटिस्ट थे जिन्होंने कुरान पाक को पढ़ा और उन्होंने फिर वहाँ से जो है शऊर को इस्तेमाल करते हुए बहुत सी बीमारियों की जो है ट्रीटमेंट्स को, रेमेडीज़ को डिस्कवर किया। तो अब हम यहाँ पे देखते हैं कि the word Islam has two fold meaning, peace and submission to God, के एक अमन अमान का दर्स देता है और दूसरा खुदा के आगे झुकना।
और अब हम इस्लाम और जो साइंस का हमने यहाँ पे छोटा सा जो है वो मैंने पाँच छः लाइनों में जो है इस चीज़ को यहाँ पे डिस्कस किया है कि बेसिकली जो है इस्लाम जो है हमें हर चीज़ ज़िंदगी की ज़िंदगी और दुनिया की ज़िंदगी और आखिरत की ज़िंदगी के हर एक पहलू का, हर एक लम्हे का जो है वो ज़्यादा हयात बताता है उसको गुजारने का। तो उसके अलावा देखें कि हमने जो ऑलरेडी चीज़ें डिस्कस की हैं कि जो चीज़ें इस्लाम साइंस हमें आज बता रही है वो हम कुरान पाक में आज से हज़ारों साल पहले बयान की गई और इन्हीं इसी कुरान पाक को, इसी इस्लाम को यूज़ करते हुए हमारे जो साइंटिस्ट थे जिनकी वजह से साइंस इवॉल्व हुई, वो मुस्लिम साइंटिस्ट थे, उन्होंने जो कंट्रीब्यूशंस दी। तो इसमें हमारे पास कंक्लूजन क्या है कि बेसिकली बेसिकली हमें कुरान पाक को ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ना चाहिए। हमें अपने इस्लामी बुक्स को, हमारी शरीयत को, हमारी जो सहाय सित्ता की किताबें हैं उनको पढ़ना चाहिए ताकि जो है हम साइंस में और से जो और है वो चीज़ों को देख सकें। और इस्लाम को अगर हम यूज़ करेंगे तो हम जो है साइंस में भी बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट जो है प्रोग्रेस वगैरह कर सकते हैं। और इसमें आप और भी बहुत सी चीज़ें लिख सकते हैं <clears throat> जिसमें हमारे तिब के जो बहुत से इस तरह के जिन्हें हम हकीम कहते हैं, हिकमत वाले लोग हैं, उनका ताल्लुक़ भी जो है वो इस्लाम से था, मज़हब इस्लाम से था। और उनके जो नुस्खे थे या उनकी जो हमारे पास प्रिस्क्रिप्शंस थी वो आज भी हमारी मेडिकल फील्ड्स में जो है वो यूज़ हो रही हैं। आई होप कि ऐसे हमें क्लियर हो चुका होगा। In case of any confusion or misconception you can freely contact me and you can also contact Tips Law Academy and team for law admission test and law GAT preparation by following sources. Thank you so much. Much regard.
Thank you for watching us. Kindly subscribe this channel and press bell icon for more updates in future.